Hello everyone, welcome to our channel. My name is Prachi. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल sarkariadhyapak पर। मुझे उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी जो तैयारी है आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए वो भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आप में से बहुत से लोगों ने लास्ट सेशन हमारा देखा होगा जिसमें हमने CTET का 2018 और 2019 जुलाई का जो पेपर वन है उसके मैथ्स की पैडागोजी के 15-15 क्वेश्चंस डिस्कस करे हैं। ये बात आप जानते होंगे कि पेपर वन और पेपर टू दोनों में maths pedagogy पूछी जाती है। पेपर वन में थर्टी मार्क्स का जो है आपसे मैथ्स पूछा जाता है और उस थर्टी मार्क्स में पंद्रह की पैडागोजी होती है और पंद्रह का कंटेंट होता है। वैसे ही पेपर टू में भी पंद्रह मार्क्स की आपसे पैडागोजी पूछी जाती है, यानी कि दोनों पेपर वन और पेपर टू के लिए maths pedagogy बहुत इंपॉर्टेंट होती है। देखिए, maths pedagogy के पंद्रह क्वेश्चंस में से दस से ग्यारह क्वेश्चंस तो वो हर बंदा कर सकता है जो नॉर्मल पैडागोजी भी पढ़ रहा है। ये नहीं कि हर कोई कर लेगा, जिसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी और जो नॉर्मल और सब्जेक्ट्स की भी पैडागोजी कर रहा है वो दस से ग्यारह क्वेश्चन कर लेगा। लेकिन अगर पंद्रह में से पंद्रह आपको सही करने हैं तो उसके लिए थोड़ी सी आपको मैथ्स की नॉलेज होना ज़रूरी है। एक दो चीज़ें आपसे कॉन्सेप्ट पर पूछ लेता है, ठीक है, सॉल्यूशन नहीं पूछता पर कॉन्सेप्ट पर बेस्ड पूछ लेता है। और ये आप देख के समझ जाएंगे। लास्ट सेशन में हमने एक MARATHON क्लास ली है टू ईयर के, जिसमें हमने पेपर्स को डिस्कस किया है, उसको अगर आप देख लेंगे तो ये चीज़ें आप समझ पाएंगे। बाकी अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो अब आज का सेशन हम शुरू करते हैं और आज के सेशन में हम डिस्कस कर रहे हैं दिसंबर 2019 का पेपर वन का जो पैडागोजी पार्ट आया था मैथ्स का, उसके क्वेश्चंस को, ठीक है। अब हम कौन सा डिस्कस कर रहे हैं, दिसंबर 2019 में जो एग्जाम हुआ था आठ दिसंबर 2019 को, उसका हम पेपर वन जो है डिस्कस कर रहे हैं पैडागोजी मैथ्स की। तो चलिए अब बिना देरी के शुरू करते हैं। मुझे उम्मीद है आप सब रेडी होंगे आज के एक एनर्जेटिक सेशन के लिए। तो आज के सेशन का पहला जो क्वेश्चन है वो आपके सामने है, question number forty one. Question English Hindi दोनों में है, जिसमें आपको कंफर्टेबल लगे आप एग्जाम देने वाले हैं उसमें आप पढ़ लीजिएगा। फोर्टी वन क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, कहता है कि कक्षा दो के छात्रों को चवालीस लिखने के लिए कहा गया है तो कुछ ने चार सौ चार लिखा है, तो अध्यापक के रूप में आप इसको कैसे संबोधित करेंगे। ठीक है, आप कक्षा दो के स्टूडेंट्स को आपने बोला कि आपको फोर्टी फोर लिखना है, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ने क्या लिख लिया है, फोर ज़ीरो फोर लिखा है। तो एक टीचर के रूप में आप इसको कैसे संबोधित करेंगे। आपके पास चार ऑप्शंस हैं, चारों आप आराम से पढ़िए, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा समय लगता है, अगर आपने देखिए क्वेश्चंस को आपने इस एग्ज़ाम के लिए अभी प्रिपेयर करना शुरू किया है तो पैडागोजी आपने अभी पढ़नी शुरू की होगी, तो इसलिए हो सकता है आपको समय लगे क्वेश्चन पढ़ने में, तो आपको शुरू में समय देना पड़ेगा। जब आप पैडागोजी पढ़ना स्टार्ट करते हो, जब आप पढ़ने लगते हो तो आपको, आप जल्दी चीज़ों को समझने लगते हो। लेकिन जब आपने अगर अभी शुरू किया है तो थोड़ा समय आपको लगेगा। तो अगर आप ज़्यादा समय अभी ले रहे हैं क्वेश्चन को समझने में तो आराम से लीजिए, वीडियो को पॉज भी आप कर सकते हैं और आराम से क्वेश्चन पढ़िए। क्यों मैं ये बात बोल रही हूँ? क्योंकि क्वेश्चन पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बाद उसके जो ऑप्शंस हैं वो पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला जो ऑप्शन है आपके सामने क्या कह रहा है कि उनकी कॉपियों में सही उत्तर आप लिख देंगे। दूसरा कहता है उन्हें मूर्त पदार्थ से विनिमय नियम समझाएंगे, विनिमय नियम यानी कि एक्सचेंज, ठीक है। और थर्ड कहता है उनको उस समूह में रखेंगे जिसने सही लिखा है, या फोर्थ है उन्हें सही उत्तर प्राप्त करने के लिए कहेंगे कि सही आंसर पता करो, ठीक है। उन्होंने लिख दिया है जो उन्हें लिखना था, फिर भी आप उन्हें बोलोगे कि सही उत्तर प्राप्त करो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? उनकी कॉपी में आप सही उत्तर लिखेंगे? बिल्कुल भी नहीं, बिना उनको बताए थोड़ी आप लिख देंगे। और उस समूह में उन्हें रखेंगे जिन्होंने सही लिखा है? बिल्कुल ऐसा नहीं करेंगे। उन्हें सही उत्तर प्राप्त करने के लिए कहेंगे। उन्होंने तो जो करना था प्राप्त वो कर लिया जितना उन्हें समझ में आया। तो आप उनको क्या करोगे? आप उन्हें मूर्त पदार्थ से विनिमय नियम समझाएंगे, explain principle of exchange using concrete material, ठीक है। कंक्रीट मटेरियल यूज़ करके आप उनको विनिमय नियम, एक्सचेंज रूल को समझाएंगे। तो ये इसका बेस्ट ऑप्शन होगा और क्वेश्चन नंबर टू और फोर्टी वन का जो टू ऑप्शन है वो करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पर। फोर्टी टू आपसे क्या कहता है, गणित के प्राथमिक पाठ्यक्रम में प्रतिचित्रण का परिचय देने का मुख्य प्रयोजन। देखिए प्रा, प्राइमरी जो CTET का पेपर है वो हम कर रहे हैं पेपर वन, तो यहाँ पर फर्स्ट टू फिफ्थ तक ही आपसे चीज़ें पूछी जाएंगी। तो गणित के जो प्राथमिक पाठ्यक्रम है उसमें प्रतिचित्रण यानी कि मैपिंग का परिचय देने का मुख्य प्रयोजन, ठीक है, या मेन पर्पस क्या होगा, ठीक है, मैपिंग को बताने का प्राथमिक विद्यालयों में या प्राथमिक प्राथमिक पाठ्यक्रम में क्या उद्देश्य होगा। पहला है त्रिविम विचार क्षमता को प्रोत्साहन देना, दूसरा है आनुपातिक विवेचन को प्रोत्साहन देना, तीसरा है विषय को सरल और रुचिकर बनाना, और चौथा है संख्याओं को नीरसता, संख्याओं की जो नीरसता है उसको समाप्त करना, मोनोटोनी ऑफ नंबर्स को समाप्त करना। तो बताइए इन चार ऑप्शंस में से क्या सही होगा कि अगर आप गणित के प्राथमिक पाठ्यक्रम में प्रतिचित्रण यानी कि मैपिंग का आपको प्रयोजन परिचय देना है, इंट्रोड्यूस करना है मैपिंग के बारे में चीज़ों को आपको बताना है, ठीक है, तो वो क्या होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो इस फोर्टी टू का राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि ए और बी ऑप्शन दोनों ठीक हैं अगर आपको प्राथमिक में परिचय देना है मैपिंग का, यानी कि त्रिविम विचार क्षमता को प्रोत्साहन देना, ठीक है, उसका पर्पज़ है। दूसरा क्या है, आनुपातिक विवेचन को प्रोत्साहन देना, मैपिंग से आप प्रमोट करोगे स्पेशियल थिंकिंग को, और दूसरा क्या है, टू प्रमोट प्रोपोर्शनल रीजनिंग। तो इस क्वेश्चन के दोनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे, ए और बी करेक्ट हो जाएंगे। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थर्ड पर।
फोर्टी थर्ड आपके सामने है। फोर्टी थर्ड आपसे कहता है कि एन सी एफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से विषय प्राथमिक विद्यालय में गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है? According to national curriculum framework 2005, उसके अकॉर्डिंग, एन सी एफ के अकॉर्डिंग प्राइमरी में, प्राइमरी स्कूल्स में जो मैथ्स का करिकुलम है उसमें इनमें से क्या नहीं है? चौपड़ इसको टाइलिंग कहते हैं, सममिति, प्रतिरूप या फिर अनुपात। अगर आप हिंदी के भी स्टूडेंट हैं तो ये ज़रूर पॉसिबल है कि आपको इस तरह के कुछ शब्दों में कुछ समझना है तो आप इंग्लिश के वर्ड्स की हेल्प ले सकते हो। टेसिलेशन, सिमेट्री, पैटर्न्स या फिर रेशो, इनमें से क्या नहीं आएगा प्राइमरी लेवल पर मैथ्स के करिकुलम में, ये बताइए। तो फोर्टी थर्ड का जो राइट आंसर होगा वो होगा option number four. Option number four इसका राइट आंसर होगा। यानी कि यहाँ पर इसके पाठ्यक्रम में देखिए टेसिलेशन भी है, टाइलिंग है, सिमेट्री भी है, पैटर्न्स भी है, लेकिन रेशो अभी प्राइमरी में नहीं आएगा मैथ्स के पैट सिलेबस में या फिर करिकुलम में। क्लियर है? बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर पर। फोर्टी फोर आपसे क्या कहता है? सूत्र का प्रयोग किए बिना अध्यापक निम्नलिखित में से किन साधनों या शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग करके ये दर्शाने के लिए कर सकता है कि विभिन्न आयामों वाले दो आयतों का क्षेत्रफल समान हो सकता है। अलग-अलग आयाम के, अलग डायमेंशन के दो आयत हैं, ठीक, उनका जो एरिया है वो समान हो सकता है। ये बिना सूत्र के आप बच्चों को कैसे समझाएंगे? अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन आ गया कि हाँ, आपको अगर आप मैथ से बिलोंग नहीं करते या बहुत समय से मैथ्स आपने नहीं पढ़ा या चीज़ों को आप भूल गए हो, तो आयत के क्षेत्रफल, आयत की क्या शेप होती है, ये आप तभी समझ पाओगे तब आप मैथ्स की कुछ चीज़ों को समझोगे। तो आयत की शेप I hope आप में से काफ़ी लोगों को पता होगी। ये लेंथ होती है, लंबाई, ये चौड़ाई होती है, ब्रेड्थ, और ये आपस में क्या होती है, ये इसके बराबर होती है और ये इसके बराबर होती है, ठीक। चलो अब बताओ कि अगर आपको बिना फॉर्मूला के दो अलग-अलग डायमेंशन के, अलग-अलग आयामों के दो आयतों का क्षेत्रफल समान बताना है तो आप इनमें से किन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए 44 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, बी और डी, ग्राफ पेपर का और टाइल का। पैमाने से या धागे से तो आप नहीं बता पाओगे, लेकिन ग्राफ पेपर से और टाइल से आप बता पाओगे। क्यों बता पाओगे? उनकी शेप किससे मिलती जुलती है, आ, मतलब मिलती जुलती है, अलग-अलग डायमेंशन है लेकिन उनका क्षेत्रफल समान हो सकता है। ग्राफ भी कुछ इस तरह से होता है ना, उसमें आपके ये इस तरह से बने होते हैं, ठीक है, इस तरह से। और जो टाइल होती है वो भी कुछ इस तरह की शेप में होती है, तो उनके अलग-अलग डायमेंशन हो सकती हैं लेकिन उनका जो क्षेत्रफल है वो समान हो सकता है। तो वो आप ग्राफ पेपर या टाइल से बच्चे को समझा सकते हो। मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो 44 क्वेश्चन है क्लियर होगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पर।
फोर्टी फाइव आपसे क्या कहता है, निम्न में से गणित में उपलब्धि कम होने का कारण क्या हो सकता है? Which of the following could be contributing factor to under achievement in mathematics. किसी की मैथमेटिक्स में जो अचीवमेंट्स हैं वो कम हैं, तो इन चारों में से उस कम उपलब्धि का क्या कारण हो सकता है? उसका लिंग, जेंडर, सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि या फिर गणित का स्वरूप या फिर व्यक्ति की स्वाभाविक क्षमता, इनेट एबिलिटी ऑफ पर्सन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, आपकी अंडरस्टैंडिंग को बताएगा related to pedagogy, related to mathematics की अगर मैथमेटिक्स में किसी की अचीवमेंट कम है तो क्या कारण है। फटाफट से अपना आंसर मार्क करिएगा। फोर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा? गणित में उपलब्धि कम होने का इनमें से क्या कारण हो सकता है? तो फोर्टी फाइव का जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर टू, सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि। बिल्कुल हो सकता है। मैथ देखो, लिंग जेंडर तो आप इसमें कभी लगाओगे ही नहीं, ठीक है। यहाँ पर नेचर ऑफ मैथमेटिक्स है, इनेट एबिलिटी ऑफ पर्सन की भी बात नहीं हो रही है। यहाँ पर इन चारों में से क्या बेस्ट कारण हो सकता है ये आपसे पूछा है कि गणित में उपलब्धि कम होने का कारण इनमें से क्या हो सकता है। सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, उस पर्टिकुलर बच्चे की जो सोशियो कल्चरल बैकग्राउंड है वो भी उसको अफेक्ट कर सकती है कि गणित में उसकी क्या उपलब्धि है, ये इस पे मैटर करता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप देखिए पैडागॉजी का मतलब क्या होता है किसी भी पर्टिकुलर एग्जाम में कि आपको बेस्ट ऑप्शन चूज़ करना। जी हाँ, चार ऑप्शंस में से वो लगभग हो सकता है उनमें से तीन सही हो, लेकिन जो बेस्ट होता है वो आपको पैडागॉजी में चूज़ करना होता है। पहले भी वीडियो में मैंने आपको बताया है। कैसी तैयारी चल रही है आप लोगों की, ये भी आप ज़रूर कमेंट करके बताना कि आप CTET की ही तैयारी कर रहे हो या फिर डी ट्रिपल एस बी की भी आप तैयारी कर रहे हो, जिसमें प्राइमरी में आपसे अच्छी खासी पैडागॉजी पूछी जाती है। तो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है और कौन से एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं। CTET के बाद आप किस एग्ज़ाम को फोकस करने वाले हैं। तो फोर्टी सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। कहता है ये समझाने के लिए कि एक बटा चार एक बटा तीन से छोटा है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना सबसे अधिक उपयुक्त है? क्या आप में से बहुत से लोगों को ये बात पता है? देखिए अगर आप CTET का पेपर वन दे रहे हैं वो सभी आप कैटेगरी के बच्चे दे सकते हैं। कैटेगरी मीन्स जो आर्ट्स से हैं या फिर जो साइंस बैकग्राउंड से हैं। तो यहाँ पर बहुत से आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स को ये बात नहीं पता होगी, मैथ्स वालों को भी नहीं पता होगी कि एक बटा चार छोटा है एक बटा तीन से, क्योंकि यहाँ पे चार है, बड़ी डिजिट है, तो हमें लगता है कि यही बड़ा है, लेकिन ये अपॉन में जब आ जाता है तो एक बटा चार छोटा होता है एक बटा तीन से। पहले तो आप ये समझ लीजिए, ठीक है।
तो आप इनमें से एज अ टीचर बच्चों को ये बात समझाने के लिए क्या यूज़ करोगे? एलसीएम का मेथड यूज़ करोगे, कागज़ की पट्टियों का यूज़ करोगे, डाइंस ब्लॉक्स का यूज़ करोगे, या फिर संख्या चार्ट यानी कि नंबर चार्ट का यूज़ करोगे। अच्छा क्वेश्चन है, फोर्टी सिक्स्थ का राइट आंसर क्या होगा? ठीक है, तो फोर्टी सिक्स का जो राइट आंसर होगा वो होगा option number two. Option number two, कागज़ की पट्टियों का यूज़ करके आप बताओगे, है ना, कि वन फोर्थ पार्ट कितना है और वन थर्ड पार्ट कितना है, कौन सा पार्ट ज़्यादा है कौन सा कम है। ठीक है, उसका पेपर का यूज़ करके आप उनको पेपर स्ट्रिप्स का यूज़ करके ये बात बता सकते हो। देखो कोई एक चीज़ है, एक के तो आपने चार पार्ट्स करे हैं और कोई एक के तीन पार्ट्स हुए हैं, तो ये ज़्यादा बड़ी हुई ना। ठीक है, तो उस चीज़ से बच्चों को आप समझाओगे। बढ़ते हैं फोर्टी सेवन क्वेश्चन पर। फोर्टी सेवन कहता है प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को गणित पढ़ाने के लिए बनाई जाने वाली जो लेसन प्लान है, पाठ योजना है, उसका सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है? जब भी आप लेसन प्लान करते हो प्राइमरी स्कूल में बच्चों को मैथ्स पढ़ाने के लिए, तो which is the most important aspect, ठीक है, ये आपको बताना है। पहला कहता है पाठ्य पुस्तक के अनुक्रम का अनुसरण करना, जैसे जैसे बुक में लिखा है वैसे फॉलो करना। दूसरा है गणितीय संकल्पनाओं को संरचनात्मक ढंग से प्रस्तुत करना। तीसरा कहता है विद्यार्थियों को अवसर देना कि वे संकल्पनाओं की संरचना करें। और चौथा क्रियाकलापों को लिखना और इस संदर्भ में फिर प्रश्न देना। तो चारों में से बेस्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो प्राथमिक में बात चल रही है, प्राइमरी में, तो सबसे बेस्ट तरीका क्या होगा फोर्टी सेवन का? थर्ड ऑप्शन। ठीक, क्या होगा? विद्यार्थियों को आपने अवसर देना है कि वे संकल्पनाओं की संरचना करें, उन्हें अपॉर्चुनिटी दें, ठीक है, वो कंसेप्ट समझ सकें, है ना, खुद चीज़ों से रिलेट करके उनको समझें। तो फोर्टी सेवन का थर्ड आंसर, जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फोर्टी एट, फोर्टी एट आपसे कहता है निम्नलिखित में से किसे संरचनात्मक गणितीय कक्षा कक्ष का लक्षण नहीं माना जाएगा? नहीं लिखा है। इनमें से चारों में से किसको एक संरचनात्मक गणितीय कक्षा कक्ष का लक्षण नहीं मानेंगे? Not considered as a feature of a constructivist mathematics classroom. ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा लक्षण नहीं होगा एक संरचनात्मक गणित की कक्षा का, ये आपको बताना है। तो 48 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, प्राथमिक स्तर पर आकलन के लिए विषय परक परक प्रकार की परीक्षा का उपयोग करना। ये इसका सही लक्षण नहीं है कि आप प्रॉपरली विषय परक परीक्षा प्रकार की परीक्षा का यूज़ करें। पहला सही है, गणित के अधिगम में भाषा और संवादों की भूमिका पर उचित ध्यान दें। अध्यापक स्वीकार करता है कि दी गई अन्योन्य क्रिया को विभिन्न विद्यार्थी अलग-अलग प्रकार से समझ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है सब एक ही तरह से समझें। और फोर्थ आपसे क्या कहता है, गणित और दूसरे पाठ्येतर क्षेत्रों के बीच के संबंधों को बताया जाए। तो चारों आप तीन ठीक हैं, लेकिन थर्ड जो है इसका लक्षण नहीं है।
फोर्टी नाइन क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, निम्नलिखित में से कथन की, कौन से कथन की सहमति गणित के संरचनात्मक दृष्टिकोण से की जा सकती है? इनमें से कौन सा गणित का एक कंस्ट्रक्टिविस्ट क्या है, आपका दृष्टिकोण है, व्यू ऑफ मैथमेटिक्स है, ठीक है। कंस्ट्रक्शनिस्ट कौन सा व्यू है, रचनावादी दृष्टिकोण है गणित से संबंधित इन चारों में से। तो 49 का जो राइट आंसर होगा मैं आपको बता देती हूँ, ऑप्शन नंबर फोर होगा। मान, मानस दर्शन गणित का महत्वपूर्ण पहलू है। विजुअलाइजेशन, हम विजुअलाइजेशन करते हैं ना, मानते हैं let x be the value of a particular thing, मान लेते हैं ना कि एक्स की वैल्यू ये है, मान लेते हैं ना एक्स वस्तुएँ थी, फिर उसको सॉल्व करके हम लाते हैं। तो विजुअलाइजेशन है ना, मानस दर्शन जो होता है गणित का एक महत्वपूर्ण पहलू है, ये आपको याद रखना है। 49 का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टियथ पर चलते हैं। फिफ्टी कहता है निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप बच्चों में त्रिविम समझ को विकसित करने के लिए ज़्यादा उपयुक्त है। अब इसने पूछा है कौन सा अधिक उपयुक्त है, इसका मतलब ये चारों उपयुक्त हो सकते हैं, लेकिन इन चारों में से बेस्ट कौन सा है आपको ये बताना है, ठीक है। तो अगर आपको एक बच्चे को जो है एक स्पेशियल अंडरस्टैंडिंग बच्चे में जनरेट करनी है, डेवलप करनी है, तो इनमें से बेस्ट एक्टिविटी क्या होगी, ठीक है। वो सभी चीज़ों को सामने रख के समझ पाए, एक स्पेशल अंडरस्टैंडिंग उसमें हो, तो बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बोतल के ऊपरी दृश्य को चित्रित करना। जो कोई भी बॉटल होती है उसका जो ऊपर का हिस्सा होता है उसके द्वारा drawing the top view of a bottle आप बच्चे को अच्छे से बता पाओगे। मानचित्र पे शहरों का स्थान, चंद्रमा के उदय होने का समय लिखना, संख्या को संख्या रेखा पर निरूपित करना, इन या पढ़ोगे ना तब आपको लगेगा, तब पता चलेगा कि जो बेस्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर ए है। त्रिविम समझ की बात चल रही है, एक स्पेशल अंडरस्टैंडिंग आएगी जब बोतल के ऊपरी दृश्य को बच चित्रित करके आप बच्चे को दिखाओगे, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन पर। फिफ्टी वन आपसे कहता है गणित के अधिगम के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, यानी कि तीन बातें सही होंगी और हमें बतानी वो है जो गणित के बारे में सही नहीं है। फिफ्टी वन का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि वन तो गलत है। गणित में उत्कृष्ट प्रदर्शन की प्रतिभा स्वाभाविक होती है, ऐसा नहीं है। Ability to perform and excel in mathematics is innate, प्राकृतिक होती है, पहले से ही होता है कि गणित में किसी को अच्छा प्रदर्शन करना है किसको नहीं, ऐसा नहीं। एबिलिटी क्रिएट की जा सकती है, एबिलिटी को इंक्रीज़ किया जा सकता है किसी की। अगर किसी किसी को मैथ्स नहीं समझ आता या कम समझ आता है तो उसकी एबिलिटी ऑफ कोर्स बढ़ाई जा सकती है। तो पहला तो बिल्कुल नहीं हो सकता, बाकी तीन हो सकते हैं। तो दूसरा क्या कहता है, अध्यापक के सीखने वालों के प्रति विचारों का अधिगम परिणामों पर प्रभावशाली असर होता है।
थर्ड कहता है विद्यार्थियों की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि का गणित के निष्पादन पर असर होता है, बिल्कुल। और चौथा कहता है विद्यालय में दिए जाने वाले निर्देशों की भाषा का असर बच्चे के गणित के प्रदर्शन पर हो सकता है। तो बिल्कुल बातें सही हैं, लेकिन क्या सही नहीं है ये कि वो और अगर उसको उत्कृष्ट प्रदर्शन करना है तो वो उसमें इनेट होगा, स्वाभाविक होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू पर। फिफ्टी टू आपसे कहता है निम्नलिखित शाब्दिक समस्या के प्रकार को पहचानना है। समझिए, शाब्दिक यानी कि शब्दों का हेर फेर है, शब्दों की इसमें समस्या है। क्या कहता है, मेरे पास छः पेंसिल हैं, मनीष के पास मेरे से दो अधिक हैं, तो मनीष के पास कितनी पेंसिल है। शाब्दिक समस्या के प्रकार को बताना है। मेरे पास छः पेंसिल हैं, मनीष के पास मेरे से दो अधिक हैं, तो मनीष के पास कितनी पेंसिल है। ये किस तरह का जमा या घाटा है ये आपको बताना है। फिफ्टी टू का राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए, मनीष के पास मेरे से दो अधिक हैं तो जमा होगा, यानी कि एडिशन होगा। घटा वाले तो ऑप्शन आप बिल्कुल हटा ही दीजिए, क्योंकि मेरे पास छः हैं तो मनीष के पास मुझसे दो ज़्यादा हैं, ठीक है, तो ज़्यादा यानी कि जमा होगा, और जमा कैसा होगा, तुलनात्मक जमा होगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टी टू का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये कंपैरिजन एडिशन है, क्योंकि उसने अपने पे बताया, फिर बताया मनीष के पास, तो ये कंपैरिजन हुआ, तो कंपैरिजन एडिशन हुआ, ऑप्शन नंबर ए तुलनात्मक जमा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थर्ड पर। फिफ्टी थर्ड आपसे कहता है हिंदू अरबी गणना प्रणाली के लिए कौन सी बात सही नहीं है। इस हिंदू अरबी गणना का शायद अरबी का हमने लास्ट सेशन में भी कोई क्वेश्चन किया था। हिंदू अरबी जो गणना है, हिंदू अरबिक जो सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन है, उसके बारे में क्या सही नहीं है। फिफ्टी थर्ड का आपको राइट आंसर करना है, क्या होगा। तो फिफ्टी थर्ड का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, थ्री इसका राइट आंसर होगा। इसमें आधार दो की प्रणाली का पालन किया जाता है, तो ऐसा नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये स्टेटमेंट ही गलत है। जबकि सही क्या है, तो बाकी तीन बातें सही हैं। पहला कहता है एक संख्या में अंक की स्थिति इसका मान बताती है, दूसरा कहता है ये योगात्मक प्रकृति का होता है, और चौथा कहता है ये गुणात्मक प्रकृति का है, गुणनात्मक, ठीक है, मल्टीप्लिकेटिव। तो हिंदू अरबी गणना जो होती है वो योगात्मक प्रकृति की है, गुणनात्मक प्रकृति की है, और एक संख्या में अंक की स्थिति इसका सम, जो मान है वो बताती है। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर पर। फिफ्टी फोर आपसे कहता है प्राथमिक स्तर पर ज्यामिति के अध्यापन के लिए वांछनीय प्रक्रिया बतानी है। Identify a desirable practice for teaching geometry at primary level.
इनमें से बेस्ट तरीका क्या होगा बच्चों को ज्योमेट्री पढ़ाने का प्राइमरी स्कूल में, प्राइमरी लेवल पर? बेस्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर ढूंढना है। 54 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री होगा। बच्चों को प्रचुर अवसर दिए जाने चाहिए कि वे दिक स्थान की अंतर्देशी समझ को विकसित कर सकें। Children should be given ample opportunities to develop an intuitive understanding of space. ठीक है, स्पेस की जो एक अंडरस्टैंडिंग है, अंतर्दर्शी समझ है उनकी, उसको विकसित कर सके, उनकी, उनको भरपूर अवसर उसके दिए जाने चाहिए। तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं सेशन के लास्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से क्या गणितीय तर्कणा का सूचक है? Which of the following is an indicator of mathematical reasoning. चार ऑप्शंस में से बताना है कि कौन सा गणितीय तर्कणा, तर्क का यानी कि मैथमेटिकल रीजनिंग का बेस्ट ऑप्शन है, बेस्ट सूचक है, इंडिकेटर है। फोर्थ, चार ऑप्शंस आपके पास हैं, आराम से चार ऑप्शंस को पढ़िए और अपना जो राइट आंसर है वो मार्क करिए। तो 55 का क्या राइट आंसर हो जाएगा? 55 का होगा ऑप्शन नंबर टू, गणितीय प्रक्रिया की तर्क संगतता देने की क्षमता। अगर कोई मैथमेटिकल प्रोसीजर चल रहा है उसमें आप तर्क दे सको, ठीक है, उसको क्या दे सको, उसमें तर्क दे सको कि इस वजह से हुआ है, अलग-अलग तर्क एक चीज़ के आप दे सको, तो वो मैथमेटिकल रीजनिंग कहलाती है। Ability to provide a justification for a mathematical procedure, कि आपने ये कैसे किया है उसका आप जस्टिफिकेशन दो, उसका तर्क बताओ, उसके पीछे क्या रीज़न है वो बताओ। तो यहाँ पर ये एक मैथमेटिकल रीजनिंग का क्या हो जाता है, इंडिकेटर हो जाता है। उम्मीद है मुझे आपके, आपको आज के सेशन के जो भी क्वेश्चंस हैं वो समझ आए होंगे। बहुत से लोग क्या है कि जो आर्ट साइड के होते हैं स्पेशली वो maths pedagogy से थोड़ा डर जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप और सब्जेक्ट्स की पैडागोजी भी पढ़ रहे हो तो दस से ग्यारह क्वेश्चंस आप आराम से कर सकते हो। बाकी अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो जो दो दो से तीन क्वेश्चंस आते हैं जिसमें मैथ्स का थोड़ा कंसेप्ट यूज़ होता है या पता होना चाहिए आपको, वो भी आप प्रैक्टिस से आराम से कर पाओगे। इसमें कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है कि आपको मैथ्स यहाँ पर आ गया नाम तो मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो हाँ जो पंद्रह नंबर का पेपर आता है इसमें कंटेंट आता है उसमें आपको कंटेंट सॉल्व करना पड़ता है। आज के सेशन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक सेशन पहले आ चुका है जिसमें हमने दो पेपर डिस्कस किए हैं और आज एक कर लिया है, टोटल तीन पेपर हमने maths pedagogy के डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए, तो ये PAPER 1 और PAPER 2 दोनों के लिए आपका यूज़फुल होने वाला है, ठीक है। तो ये प्रैक्टिस आप करते रहिए। अगर आप CTET की तैयारी कर रहे हैं, हर सब्जेक्ट की, हर सब्जेक्ट की पैडागोजी की आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो चलिए पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी आप लगातार करते रहिए। जल्दी ही मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।